नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के कर्मचारियों को हेमंत सरकार का तोहफा, महंगाई भत्ता में ग्यारह फीसदी वृद्धि। झारखंड कैबिनेट की बैठक मंगलवार को सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में प्रोजेक्ट भवन में हुई। इसमें केंद्र सरकार की तर्ज पर राज्य सरकार के कर्मचारियों के महंगाई भत्ता में ग्यारह फीसदी की वृद्धि समेत उन्नीस प्रस्ताव पर मुहर लगाई गई। बता दें, केंद्र सरकार की तर्ज पर झारखंड सरकार के कर्मचारी के महंगाई भत्ता में वृद्धि की गई है। कर्मचारियों का डीए ग्यारह फीसदी बढ़ाने के प्रस्ताव को कैबिनेट ने पारित कर दिया है। एक जुलाई 2021 से प्रभाव से महंगाई भत्ता की दर को सत्रह प्रतिशत के वर्तमान दर से बढ़ाकर अट्ठाईस फीसदी के रूप में स्वीकृत किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार 30 जुलाई तक राज्य में भारी बारिश हो सकती है। इसके बाद मानसून कमजोर पड़ सकता है। 30 जुलाई को झारखंड के उत्तर पूर्वी तथा मध्य भाग में कहीं-कहीं भारी से बहुत भारी बारिश हो सकती है। 31 जुलाई से मानसून थोड़ा कमजोर पड़ सकता है। 31 जुलाई और 1 अगस्त को आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। इस दौरान हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं result इकतीस जुलाई तक। दसवीं और बारहवीं के result के लिए झारखंड के लाखों छात्र छात्राओं का इंतजार अब जल्द ही खत्म होने वाला है। बता दें, झारखंड जैक बोर्ड की दसवीं और बारहवीं का परिणाम इसी माह के अंत में आएगा। जैक के चेयरमैन डॉक्टर अरविंद प्रसाद सिंह ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि इकतीस जुलाई तक परीक्षा परिणाम घोषित हो सकता है। उन्होंने कहा कि आंतरिक विश्लेषण के आधार पर परीक्षा परिणाम तैयार हुआ है। इसके साथ ही परिणाम से किसी को असंतुष्ट होने का मौका नहीं मिलेगा। माओवादियों ने दी शहीद सप्ताह मनाने की चुनौती, सभी जिलों को किया गया अलर्ट। राज्य में भाकपा माओवादी ने गांव से लेकर शहर तक शहीद सप्ताह मनाने की चुनौती दी है। भाकपा माओवादी की केंद्रीय कमेटी ने ऐलान किया है कि झारखंड समेत तमाम माओवादी प्रभाव वाले राज्यों में पुलिस के साथ मुठभेड़ में मारे गए माओवादियों को श्रद्धांजलि देने के लिए उनके गांव या नजदीकी शहर में जाकर शहीदी कार्यक्रम मनाए जाएंगे। माओवादियों के ऐलान के बाद राज्य पुलिस की विशेष शाखा ने इस संबंध में अलर्ट जारी किया है। अलर्ट के मुताबिक 28 जुलाई से 3 अगस्त तक शहीद सप्ताह मनाया जाना है। भूख हड़ताल पर बैठी दो छात्राओं की तबीयत बिगड़ी। छात्रवृत्ति पोर्टल दोबारा खोलने की मांग को लेकर राज्य के बीएड कॉलेजों के छात्र छात्राओं का अनिश्चितकालीन अनशन दूसरे दिन मंगलवार को भी जारी रहा। इस दौरान इसमें शामिल दो छात्राओं की तबीयत बिगड़ गई। बता दें, पलामू की छात्रा रूपा कुमारी की तबीयत ज़्यादा बिगड़ जाने के कारण वह धरना स्थल पर ही बेहोश हो गई। इसके बाद उसे एम्बुलेंस से सदर अस्पताल भेजा गया।
फीस वृद्धि के खिलाफ अभिभावक संघ ने किया मौन प्रदर्शन। निजी स्कूलों में फीस वृद्धि और अन्य शुल्क लिए जाने के खिलाफ झारखंड अभिभावक संघ के आंदोलन के दूसरे दिन मंगलवार को मोराबादी मैदान स्थित गांधी प्रतिमा के समक्ष मौन धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता संघ के अध्यक्ष अजय राय ने की। बारिश के बावजूद भी अभिभावक संघ के सदस्य भीगते हुए धरना स्थल पर हाथों में बैनर पोस्टर लिए डटे रहे। राज्यपाल से मिले स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने मंगलवार को राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान अपर मुख्य सचिव ने राज्यपाल को manual for preparation, prevention and planning for Covid nineteen third wave in Jharkhand the way forward की प्रति भेंट की। इस दौरान राज्य भवन में राज्यपाल के द्वारा स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव एवं विभाग के अन्य पदाधिकारियों के साथ कोविड नाइन्टीन निगरानी और टीकाकरण तथा कोविड नाइन्टीन की तीसरी लहर संबंधी समीक्षात्मक बैठक आयोजित की गई। झारखंड के नौवीं दसवीं के लाखों छात्रों को पहली बार मुफ्त में मिलेगी किताबें। झारखंड के नौवीं दसवीं के लाखों छात्रों के लिए अच्छी खबर है, अब इन्हें भी मुफ्त में किताबें मिलेंगी। पहली बार राज्य के लाखों छात्रों को इसका लाभ मिलेगा। बता दें, राज्य की हेमंत सोरेन सरकार नौवीं व दसवीं के छात्रों को सत्र 2021-22 से मुफ्त किताबें देने की तैयारी में है। इससे संबंधित प्रस्ताव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने तैयार कर लिया है। इस पर वित्त विधि सहित विभागीय मंत्री के रूप में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सहमति दे दी है। कोचिंग हब के रूप में विकसित होगा झारखंड, शहरों में कोचिंग को बढ़ावा देगी सरकार। राज्य की हेमंत सरकार झारखंड को कोचिंग हब के रूप में विकसित करेगी। इसके तहत रांची, जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद, देवघर आदि शहरों में मेडिकल, इंजीनियरिंग एवं अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी के लिए कोचिंग संस्थानों की स्थापना के लिए बढ़ावा दिया जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड को कोचिंग हब बनाने की संभावनाओं पर चर्चा करने के लिए 30 जुलाई को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की बैठक बुलाई है। झारखंड में उनचालीस नए केस मिले हैं। झारखंड में सैंतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ सैंतालीस है। भारत में बयालीस हज़ार नौ सौ छियासठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ है।